हेलो दोस्तों, आशा करती हूँ आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आपके चेहरे पे कैसी भी झाइयाँ हों, नई हों, पुरानी हों, दाग धब्बे हों या कैसी भी आपकी स्किन में dark spots हों, उनको दूर करने के लिए आज की रेमेडी बहुत असरदार होने वाली है। इसका इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा। आपको दोस्तों यहाँ पे एक छोटा आलू लेना है, इसे पील करना है, अच्छे से वॉश कीजिए एंड इसके बाद छोटे पीसेस में कट कर लेना है। आलू में विटामिन सी होता है, आलू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है जो कि हमारी स्किन की रंगत को निखारती है, साथ ही साथ दाग धब्बों को, स्पॉट्स को, सन स्पॉट्स को दूर करती है। इसके साथ आपको यहाँ पे लेना है रेड लेंटल्स यानी कि मसूर की दाल, जो कि स्किन की झाइयों और झुर्रियों दोनों पे बहुत ज़्यादा अच्छे से वर्क करती है। अगर आपकी स्किन में रिंकल्स हैं, फ्रेकल्स हैं, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। लूज़ स्किन को टाइट बनाने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे वाइट राइस लेना है यानी कि चावल, और चावल आपकी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये आपकी स्किन में ब्राइटन अप और वाइटनिंग लेकर के आती है। चावल जो है दोस्तों ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा यूथफुल और यंगर बनाने में हेल्प करता है। इसके साथ आपको यहाँ पे आधा इंच आपको छोटा टुकड़ा हल्दी का लेना है। कच्ची हल्दी मैंने यहाँ पे यूज़ की है। अगर आपके पास कच्ची हल्दी ना हो तो आप यहाँ पे कस्तूरी हल्दी आधा चम्मच ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको इसमें ऐड करना है रोज़ वाटर। इसे ब्लेंड यानी पीसने के लिए आपको रोज़ वाटर लेना है। आप नॉर्मल पानी भी ले सकते हैं। रोज़ वाटर इसलिए क्योंकि एक फ्रेशनेस हमारे स्किन पे हमेशा बरकरार रहेगी, इसकी फ्रेशनेस काफ़ी देर तक रहती है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है हमारी स्किन के लिए। अब आपको क्या करना है, इन सबको अच्छे से यहाँ पे मिक्सी में पीस देना है। सो मैंने यहाँ पे इसे कर दिया है अच्छे से ग्राइंड और अब आपको इसे स्ट्रेन करना है, उसका जो जूस है वो निकाल के हमें अलग कर लेना है। दोस्तों ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारी स्किन में बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करते हैं। स्किन के स्पॉट्स से लेकर के, स्किन की झाइयों को लेकर के आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा यंगर बनाने में हेल्पफुल है। साथ ही साथ स्किन अगर बहुत ज़्यादा लूज़ है या बहुत ऑयल आपकी स्किन में हो रहा है, उसके लिए उसको ख़त्म करने के लिए, इम्प्योरिटीज़ को दूर करने के लिए, स्किन के डिटॉक्स को दूर करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और फ़ायदेमंद मानी जाती हैं। इसका इस्तेमाल बहुत सारे स्किन प्रोडक्ट्स में भी होता है। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं हमारे स्किन से रिलेटेड जिसमें इन सभी का इस्तेमाल होता है। तो इन्हें अच्छे से आपको क्या करना है, स्क्वीज़ करके इस तरीके से इसका जितना भी जूस है उसे आपको निकाल लेना है। जूस को निकालने के बाद आपको इसमें एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी पाउडर ऐड करना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप यहाँ पे चंदन पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स वगैरह ना रहे। दोस्तों मुल्तानी मिट्टी हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद मानी जाती है। मुल्तानी मिट्टी में ऐसे एजेंट्स पाए जाते हैं, कंटेंट्स होते हैं, जो कि आपकी स्किन में इंस्टेंट असर दिखाते हैं। यानी कि जब आप इसको लगाते हैं तो इंस्टेंट आप अपनी स्किन में देख सकते हैं आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा साफ़ सुथरी नज़र आती है, बहुत टाइट हो जाती है और स्किन में अगर ऑयल वगैरह है वो रिड्यूस हो जाते हैं, स्किन में ग्लो बढ़ जाता है और टाइटनेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है आपकी स्किन में। तो मुल्तानी मिट्टी यही वर्क करती है और इंस्टेंट ये वर्क करती है, इसलिए मुल्तानी मिट्टी को इस्तेमाल में ज़रूर लाना चाहिए। इसकी तासीर भी ठंडी होती है तो गर्मियों में ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। वैसे आप मुल्तानी मिट्टी कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऑल स्किन टाइप्स होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइट कर देती है स्किन को, मतलब बहुत ड्राई कर देती है। तो जिनकी स्किन ऑयली या ओवर ऑयली है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अब आपको दोस्तों इसे इस्तेमाल में लाना है। सबसे पहले अपने चेहरे को वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है एंड इसके बाद आपको इस पैक को अपने ओवरऑल फेस में अपने आइज़ एरिया को छोड़ करके और जो थ्रेड है आपका आईब्रो है उस एरिया को छोड़ करके आपको ऑल ओवर इसे अप्लाई करना है अच्छे से और कम से कम दो से तीन बार आपको इसे लेयर लगानी है अपने स्किन पर। ऑल ओवर अपने चेहरे पे अच्छे से आपको इसे अप्लाई करना है। दोस्तों आपको इसे अपने नेक एरिया में भी अप्लाई करना है, आप चाहें तो इसे बैक नेक एरिया में भी अप्लाई कर सकते हैं। अच्छे से अप्लाई करने के बाद आपको इसे ऐसे ही नहीं छोड़ना है, थोड़ी देर आपको इसे रब करना है, यानी कि मसाज करना है, ताकि पोर्स में भी अच्छे से ये पैक चला जाए। जब आप इसे मसाज करेंगे तो इसके थोड़े बहुत जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारी पोर्स के अंदर चले जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे से वर्क करते हैं, यानी कि तेज़ी से काम करते हैं। Melasma को रोकने के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। दोस्तों हल्दी इसमें इस्तेमाल की गई, जिसमें करक्यूमिन नामक तत्व होता है, जो कि आपकी स्किन की रंगत को भी निखारती है, दाग धब्बों को भी दूर करती है, स्किन को यूथफुल और यंगर बनाती है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपके स्किन में पिंपल्स हैं या मुहासे हैं, उसके मार्क्स रह गए हैं, उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और स्किन की ग्लोनेस को और ज़्यादा ये इन्हेंस करती है। हल्दी चूँकि नेचुरल होती है और नेचुरल तरीके से ये आपकी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो देखिए मैं यहाँ पे इसे रब कर रही हूँ, आपको भी इस तरीके से हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में रब करना है अपने पूरे फेस में और नेक में। एंड इसके बाद आपको इसे छोड़ देना है ड्राई होने के लिए। जब ये सेमी ड्राई, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो सेमी ड्राई हो तब वॉश करें, अगर आपकी स्किन ऑयली है तो कंप्लीट ये ड्राई हो जाए तब आपको इसे वॉश कर लेना है। देखिए मैंने यहाँ पे इसे वॉश कर लिया है। वॉश करने के इंस्टेंट बाद आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा स्किन साफ़ सुथरी हो गई है, सॉफ्ट भी हो जाती है और काफ़ी ज़्यादा कलर भी इन्हेंस हो जाता है। सो बस इसी तरीके से आपको इसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों आपको इस पैक को थ्राइस अ वीक यानी कि हफ्ते में तीन बार इस्तेमाल करना है, लेकिन इसे बना के स्टोर नहीं करना है। जब भी आपको इस्तेमाल करना है फ्रेश बनाना है और फ्रेश ही इसे इस्तेमाल करना है। मैन वीमेन मेल फीमेल कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, बिल्कुल नेचुरल है, लेकिन एक बार पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिए कि आपकी स्किन को ये सूटेबल है, तभी इसे अप्लाई कीजिएगा। इसके इस्तेमाल से आप अपने स्किन की झाइयों को पूरी तरीके से ख़त्म कर सकते हैं। I hope remedy पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye and take care.